हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel ZumzumWorld. तो कैसे हैं आप लोग सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे और आप लोगों की दुआओं से मैं भी अच्छी हूँ। वादा थोड़ा इधर वादा खिलाफ़ी तो थोड़ी बहुत हुई है, मतलब टाइमिंग से इधर उधर हुई है, लेकिन फिर भी मैंने कहा चलो मैं आप लोगों को ये रेसिपी दे देती हूँ। मैंने आप लोगों से कहा था कि मैं matar paneer की रेसिपी दूँगी। यहाँ बस मैं छौंकने जा रही हूँ। यहाँ पर गरम मसाला है, आप लोगों ने देख लिया है, थोड़ी बहुत पाँच छः काली मिर्च थी और एक मोटी इलायची थी, ज़ीरा है, तेज़पात के पत्ते हैं और दो चार लौंग है। बस इससे मैंने इसे छौंक दिया है। इसके बाद मैं इसी छौंके में ये मखाने डाल रही हूँ। ये मखाने मैं मतलब फ्राई करके ना अभी निकाल लूँगी, आप लोग देख लेना, आपके सामने ही करूँगी। तो इसे मैं कब डालूँगी वो मैं आपको मतलब आगे दिखा दूँगी। और इसके साथ ही बहुत बहुत सॉरी, लेकिन मैं ये पूरी उम्मीद करती हूँ कि आप सारी ही मेरी बहनें हैं और आप सब मुझे समझ सकती हैं, इस वक्त मेरी सिचुएशन समझ सकती हैं, तो आप उसे नाराज़ तो खैर नहीं होंगे। और मैंने तब भी यही कहा था कि if possible अगर हो सका तो मैं आपको दे दूँगी। क्या होता है ना कि शूट तो कर लो, लेकिन एडिटिंग ना बहुत सारा टाइम खा जाती है। मतलब ये जो वीडियो आप लोगों को देखने में इतना आसान लगता है ना कि हाँ क्या है, बहुत आसान काम है ये सब करना, लेकिन वाकई में आपको बताऊँ ना आसान नहीं होता। शूट करने में भी प्रॉब्लम और एडिटिंग में तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो इस वजह से काफ़ी सारी चीज़ें रह जाती हैं। और लेकिन मैंने इसका आपसे वादा तो किया ही था कि मैं दे दूँगी रेसिपी, तो फिर मैं अब दे रही हूँ। तो अभी भी रेसिपी पेंडिंग भी है और भी बहुत सारी है, वो भी चलो देखेंगे जैसे जैसे टाइम मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने गरम मसाले से छौंका लगाया और अपना वो मखाने निकाल लिए हैं। और ये मैंने प्याज, एक स्टाइल प्याज है ये, ये बारीक काट के और इसके अंदर डाल दिया। आज मैं आपको सिखा रही हूँ कि हलवाई कैसे बनाते हैं। हलवाई की आपने matar paneer की सब्ज़ी खाई होगी शादियों में, वो कितनी अच्छी होती है ना। तो आज मैं उसी स्टाइल का आपको बता रही हूँ। ये लहसुन अदरक का पेस्ट है, ये मैंने इसमें डाल दिया। अगर आप मुझसे क्वांटिटी पूछेंगे तो 250 ग्राम पनीर है और 250 ग्राम मटर है, ठीक है। इसके अंदर मैंने चार बड़े साइज़ के प्याज ले लिए हैं और दो चम्मच भर भर के लहसुन अदरक का पेस्ट, ठीक है। आपको ऐसे समझ में आ गया। अब यहाँ पर मेरे प्याज ब्राउन हो रहे हैं, ऑलमोस्ट हो भी गए हैं। तो इसके अंदर मैंने हल्दी और यहीं पर मैं मिर्च डाल दूँगी। तो शायद आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि अगर तेल में ही हल्दी मिर्च डाल दो तो कलर बहुत अच्छा आता है। अगर आप टमाटर डालने के बाद डालोगे तब भी आएगा, लेकिन उतना अच्छा नहीं आता। तेल में जब ये मसाले हल्दी और मिर्च भुन जाते हैं ना, तो इसका कलर एक अलग लेवल का आता है। वो आप वीडियो के एंड में देखना, जब सब्ज़ी बन जाएगी ना, इतना चटकीला इसका कलर आएगा, तो वो आप देख लेना, वो इसी का ट्रिक ये है। और हलवाई जो सब्ज़ी बनाते हैं वो एक अलग क्यों लगती है, उसका भी एक ट्रिक है, वो मैं भी आपको बताऊंगी। वो है ये, ये है बेसन। ये एक चम्मच भर के, मतलब छोटा जो हम खाना खाते हैं ना वो वाला बेसन है, ये मैंने इसके अंदर डाल दिया है। तो इस बेसन से ना ये सारी ग्रेवी बंध जाएगी, वरना ऐसा होता है घर में हम बनाते हैं तो वो ऐसी थोड़ी पनीली पनीली सी हो जाती है, गाढ़ी गाढ़ी बनाओ तो वो अजीब सी होती है, वो बंधावट नहीं आती है जो कि हलवाई की आती है। तो वो लोग बेसन ही डालते हैं, तो ये बेसन से आती है। लेकिन बेसन डालने के बाद आपको मतलब इतना ज़्यादा चौकन्ना रहना है कि आपको खड़े ही रहना है, आप इस मसाले को ऐसे नहीं छोड़ सकते, वरना बेसन बहुत जल्दी तला पकड़ता है। तो बस इसके बाद मेरा चमचा आप देखना हिलता ही रहेगा, हिलता ही रहेगा, चमचा रुकना थोड़ा सा मुश्किल है।
यहाँ पर बेसन को भी मैंने दो मिनट अच्छे से भून लिया है और यहाँ पर मैंने चार ही टमाटर मतलब चार प्याज है तो चार ही टमाटर मैंने लिए, उसको पीस लिया सिंपल और अब ये डाल दिया। तो इसकी ना बड़ी अच्छी फ़ाइन ग्रेवी बन के तैयार होगी। और आप लोगों को पता है टमाटर के ऊपर ही नमक डल जाता है और बाकी मसाले भी मैं अब ये टमाटर के ऊपर ही डाल रही हूँ। धनिया पाउडर डाल रही हूँ, नमक डाल दिया है तो ये अच्छे से भून लेना। और अभी मैं सुबह के टाइम एडिटिंग कर रही हूँ तो पीछे से आप सुन सकते हो कितने पंछियों की आवाज़ आ रही है। ची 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 लगे हुए तो ये है कश्मीरी लाल मिर्च तो मैंने ये भी डाल दिया है। ये भी कलर के लिए एक बहुत बड़ी मतलब रोल अदा करती हैं। तो ये भी मैंने इसके अंदर डाल दिया। और आप अभी से देख रहे हो ना मसाला कितना बंधा बंधा सा और कितना खूबसूरत लग रहा है। है ना? आपको लग रहा है? तो चलो, अभी मसाला मेरा अच्छे से भुन गया है और अगर मुझसे आप टाइमिंग पूछे तो आधा घंटा मैंने मतलब शुरुआत से और अब तक ये करते करते आधा घंटा मुझे हो गया है मसाले को भुनते हुए। तो अभी मैंने पानी डाल के फिर भुनने के लिए रख दिया और ये देखो, ये कितना अच्छे से भुना है और ये कितना लिपटमा मसाला है। तो ये बेसन की वजह से ही हुआ है। अभी आगे आपको और भी सारे ट्रिप ट्रिप नहीं, ट्रिक्स एंड टिप्स बताऊँगी कि और हलवाई क्या क्या करते हैं। तो बस आप देखते जाइए। तो बस ये पानी डाल के मैंने अच्छे से भून लिया है। तेल सारा ऊपर आ ही चुका है, आप लोग देख रहे हैं मतलब इसमें कोई गुंजाइश नहीं रह गई है। तो वही मसाला आप जितना अच्छा भुनो, ये मैं आपको तेल ही दिखा रही थी, जितना अच्छा भुनो सब्ज़ी उतनी ही अच्छी बनती है। और आप जल्दबाजी का काम करोगे, कम भुनाई करोगे मसाले की, तो फिर वो सब्ज़ी भी ऐसी बनेगी। आज तो मेरे पंछी कुछ ज़्यादा ही बोल रहे हैं। तो बस यहाँ पर ये देखो मैंने अच्छे से बहुत बढ़िया तरीके से मसाला भून लिया है। और अब मैं इसके अंदर ये फ्रेश मटर डाल रही हूँ। फ्रेश नहीं है, फ्रोज़न मटर जो मतलब वो सफल की मटर होती है ना, अभी ये वही है। और मटर का थोड़ा सा बस ये हिसाब है, जैसे अब विंटर्स आ गई हैं तो अब ताज़ी मटर भी बाज़ार में आ गई होंगी। तो अगर आप ताज़ी मटर डाल रहे हैं तो आप मटर के साथ ही पहले एक सीटी ले लें, ठीक है, आ, फिर पनीर बाद में डालें। ये आपका टिप है, हाँ, है ना, आपको ऐसे करना होगा। लेकिन ये वाली फ्रोज़न मटर है तो ये बहुत जल्दी गल जाती है, तो इसको मैं पनीर और वगैरह के साथ ही एक हल्की सी सीटी लूँगी, वो मैं आपको आगे भी आगे बता दूँगी। तो ये मैंने दो मिनट के लिए थोड़ा सा ढक के भी रख दिया था और इसको अच्छे से भून लिया। यहाँ पर ना मैं एक चीज़ और डालती हूँ, वो मेरे पास अभी थी नहीं, अगर आपके पास हो तो ज़रूर डाल लेना। तो ये है मलाई। मलाई मैंने निकाली तो पूरी थी, एक्चुअली मैंने ना मलाई सारी मतलब मैं डिफ्रीज़र में रखती हूँ, तो निकाल के उसमें रख दी थी, सुबह वाले दूध की भी उसमें डाल दी और वो इतनी जल्दी जम भी गई। और यहाँ पर मैंने पूरी कटोरी निकाली थी कि मैं ये डालूंगी, लेकिन मैंने नहीं डाली क्योंकि मलाई डालते डालते मुझे थोड़ा सा आइडिया हुआ कि ये मीठे दूध की मलाई है। मेरे पास दो तरह के दूध होते हैं ना, एक मैं अपने बच्चों के लिए करती हूँ और एक चाय पानी के लिए। तो जो बच्चों के लिए करती हूँ ना, मैं उसमें पहले ही चीनी डाल देती हूँ, तो मुझे एकदम से डालते डालते याद आया ये ज़रूर मीठी मलाई होगी, और मैंने टेस्ट करी ना तो वाकई में मीठी थी, तो मैंने थोड़ी सी डाली, वरना आप इसमें तीन चार चम्मच भर के मलाई डालो, बड़ा बेहतरीन स्वाद आएगा। और अब ये मैं डाल रही हूँ इसके अंदर दूध, मतलब पानी भी डालना है लेकिन पहले आप दूध दूध डालो और दूध डालने के बाद अच्छे से चलाना, आपका दूध फट ना जाए। तो इससे क्या होता है, इसका टेक्सचर जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा रिच होता है। घर की आप लोग सब्ज़ी खाते हैं वो एक थोड़ा सा फील नहीं होता जैसे नकली नकली सी, और जब रेस्टोरेंट की या शादी की या ढाबे की आप खाते हैं वो एक रिच टेक्सचर की होती है, तो वो इन्हीं सब चीज़ों से आता है। अच्छा, मैंने इसमें काजू नहीं डाले हैं, अगर आपके पास काजू भी हो तो आप वो भी पीस के डाल सकते हैं, काजू और मगज, लेकिन मेरे पास नहीं थे तो मतलब है, लेकिन वो मेरे गोंद बनाने के लिए है, ठीक है, <laughs> ये सब्जियों में वेस्ट करने के लिए नहीं है, तो इसलिए मैंने डाला नहीं। तो बस हल्की सी मलाई और दूध ही डाल दिया और ऊपर से पानी भी डाल दिया, आप लोगों ने देख लिया। बस इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद मैंने नमक टेस्ट करा है, थोड़ा सा मुझे नमक यहाँ पर कम लगा था तो वो मैंने डाल दिया है। और पानी मैं थोड़ा सा और इसमें डाल रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। अभी आपको लग रहा हो ना आपने कितना पतला कर दिया, लेकिन ये भी गाढ़ा होगा क्योंकि इसमें बेसन हमने पहले डाल दिया। ये थोड़ा सा पनीर है, क्रश करके डाल दिया। पनीर क्रश करके डालोगे तो और अच्छा इसका टेक्सचर होगा। जैसे जैसे आप चीज़ें डालोगे उस हिसाब से सब्ज़ी आपकी रिच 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 बनती जाएगी और फिर लास्ट में इतनी रिच हो जाएगी तो आपको खाते ही मज़ा आ जाएगा। यहाँ पर मेरा ढाई सौ ग्राम पनीर था, वो भी मैंने इस तरह से कट करके डाल दिया है, ये आप देख सकते हैं। बस इसको चला दिया है। अब इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है तामझाम, पानी हमें जितना चाहिए था वो कर लिया, पनीर डाल दिया, मटर डाल दी, सब डाल दिया। अब एक बार मैं फाइनल टेस्ट कर रही हूँ कि ये कैसा है। और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया क्योंकि पनीर डालने के बाद थोड़ा टेक्सचर पता चलता है ना, तो मुझे लग ही रहा था कि फिर ये ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी गाढ़ी हो जाएगी। मुझे ये थोड़ी सी लिक्विडी फॉर्म में रखनी है, लिक्विडी मतलब थोड़ी हल्की, बहुत ज़्यादा थिक थिक नहीं रखनी है। तो बस मैं मुझे जितना पानी चाहिए था मैंने डाल दिया है। ग्लास से पूछे तो ऑलमोस्ट एक ग्लास भर के इसमें पानी जा चुका है। कुकर की सीटी लगा दी थी, हल्की सी सीटी ली है, बहुत ज़्यादा नहीं ली है, बल्कि मटर को गलाने के लिए, मतलब पूरी सीटी भी नहीं ली, प्रेशर नहीं लिया, बस थोड़ा सा प्रेशर आया, मैंने गैस बंद कर दिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर मैंने फिर ये हरा धनिया काट दिया और वो जो शुरू में मैंने मखाने निकाले थे वो भी इस टाइम इसके अंदर ऐड कर देना है। इसका कलर इतना बढ़िया आया है और स्वाद में भी बहुत टेस्टी बनी थी। अभी मैं आपको और अच्छे से इसको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये इसका कलर है, आप कलर देख सकते हैं, इतनी बढ़िया ये सब्ज़ी है। आप लोग ज़रूर बनाना मेरे कहने से, और आप मतलब कैसी बनी है मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। यहाँ मैं आपको इसका टेक्सचर भी दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये बंधी बंधी सी है और अभी आपको थोड़ी सी ये पतली लग रही होगी, लेकिन ये मतलब एक दो घंटे बाद जैसे ये ठंडी होगी ना, ये बिल्कुल सेट हो जाएगी और फिर ये सेट ही रहेगी। ऐसा नहीं है कि आप गर्म करोगे तो दोबारा से बहुत पतली हो जाएगी, ऐसा नहीं है, ये सेट ही रहेगी। तो बस यहाँ पर मेरी सब्ज़ी बन के हो गई है रेडी। मैं आपसे मिलूँगी इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।